Welcome दोस्तों, आप सभी का Channel TechnicalIntellection में। आज हम एक ऐसे फीचर के बारे में जानने वाले हैं जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों को पता है और कई बार हमें इसकी ज़रूरत भी पड़ती है, पर हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं होता, इस वजह से हम इस फीचर का यूज़ नहीं कर पाते हैं। जी हाँ, मैं आज आपको बताने वाली हूँ कि आप किस तरीके से व्हाट्सएप से किसी दूसरे के स्टेटस में जैसे वीडियो डला है तो आप उसे कैसे सेव करके रख सकते हैं अपनी गैलरी में। इसके लिए हम अब तक क्या करते आ रहे हैं, जिस यूज़र ने व्हाट्सएप वीडियो डाला है, यानी कि अपने स्टेटस पर व्हाट्सएप वीडियो डाला है, हम उससे रिक्वेस्ट करते हैं कि आप ये वीडियो हमें भेज दीजिए, हमें इसकी ज़रूरत है या हमें ये चाहिए। तो अगर उस यूज़र ने आपको भेज दिया तो आपको वो वीडियो मिल जाता है। लेकिन अगर मान लीजिए किसी भी रीज़न की वजह से वो यूज़र आपको नहीं भेज पाया वो वीडियो, तो आपसे वो वीडियो मिस हो जाती है। हो सकता है वो वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल हो और कई बार एंटरटेनमेंट के लिए भी होती है, लेकिन अगर वो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है तो उस कंडीशन में आप उस वीडियो को मिस कर जाते हैं, या फिर आप दोबारा रिक्वेस्ट करते हैं और अगर उसके बाद भी यूज़र ने आपको सेंड कर दिया तो ठीक है, अगर नहीं कर पाया तो फिर वो फिर से आपसे मिस हो जाती है। तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, अगर हमें किसी व्हाट्सएप स्टेटस पर किसी यूज़र ने पर्सनल वीडियो को शूट करके डाला है और आपको वो वीडियो चाहिए तो आप कैसे करेंगे। अब मान लीजिए उस यूज़र ने किसी वीडियो को डाला है जो कि कॉमन है नेट पर, तो आप डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन अगर उस यूज़र ने कोई ऐसी वीडियो डाली है जो उसने पर्सनली शूट की है और वो अवेलेबल नहीं है अब तक इंटरनेट पर, तो उस केस पर क्या होगा, आप चाह कर भी नहीं डाउनलोड कर पाएंगे उस वीडियो को। तो अगर आप चाहते हैं कि किसी यूज़र के पर्सनल वीडियो को जो कि स्टेटस पर डला हुआ है उसे अपनी गैलरी पर सेव करना चाहते हैं, तो उसके लिए मैं आपको ट्रिक बताने वाली हूँ। सबसे पहले तो आपको क्या करना पड़ेगा, इसके लिए एक ऐप की ज़रूरत पड़ेगी आपको, और वो ऐप है, ये ऐप है A to Z screen recorder. अभी जो आप वीडियो देख पा रहे हैं वो भी इसी ऐप से रिकॉर्ड हो रहा है। तो आपको क्या करना है, इस ऐप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड करना है। इसके थ्रू हम क्या कर सकते हैं, हमारे mobile के स्क्रीन को रिकॉर्ड कर सकते हैं। जी हाँ, अभी आप जो वीडियो देख पा रहे हैं वो भी इसी की हेल्प से रिकॉर्ड हो रहा है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको क्या करना है। इस ऐप को सिंपली टच करना है। टच करने के बाद ये आपसे पूछेगा स्टार्ट करके, तो आपको क्या करना है, स्टार्ट पर टच करना है। फ़िलहाल मेरा जो वीडियो है अभी ऑन है, तो ये आपको अभी ऑप्शन शो नहीं करा पाऊँगी मैं, लेकिन आपको क्या करना है, जैसे ही आप इस ऐप पर टच करते हैं तो क्या होगा, एक स्टार्ट वाला ऑप्शन दिखेगा, आपको बस उस स्टार्ट पर टच करना है।
उसके बाद आपका जो रिकॉर्डिंग है वो शुरू हो जाएगा। तो इसके लिए आपको क्या करना है, सिंपल व्हाट्सएप ओपन करना है। मान लीजिए मुझे ये वीडियो चाहिए, उसे टच करके छोड़ दीजिए। और ये देखिए, ये जो वीडियो है ये तो चल रहा है वीडियो, और साथ में ये क्या कर रहा है, ये जो ऐप है आपकी स्क्रीन को रिकॉर्ड कर रहा है। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, किसी वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब आप क्या करना चाहते हैं, इस वीडियो को स्टॉप करना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको जो ये बटन दिख रहा है इस पर प्रेस करना है। और अगर आप पॉज करना चाहते हैं अपने वीडियो को बीच में तो आप ये बटन का यूज़ करेंगे। लेकिन अगर आप सेव करना चाहते हैं तो आपको सिंपली इस बटन को क्या करना है, टच करना है। तो आपकी गैलरी में ए टू जेड करके एक फ़ोल्डर बनेगा और उस फोल्डर के अंदर आपने जो वीडियो अभी रिकॉर्ड किया है वो सेव हो जाएगा। तो आपने बहुत ही आसान तरीके से व्हाट्सएप की वीडियो को, यानी कि व्हाट्सएप स्टेटस के वीडियो को स्टोर कर लिया अपनी गैलरी में। तो उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.